भी आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों का अपने all India anganwadi news channel की आज दोपहर 12 बजे की सच्ची खबरों में स्वागत है। भाइयों बहनों, आपको अवगत कराना चाहेंगे, इस समय आंगनबाड़ी बहनों आप सबका मानदेय चर्चा का विषय बना हुआ है। विभाग को लगता है कि आंगनबाड़ी बहनों आप सबको दिया जाने वाला जो मानदेय है वो न्यूनतम मजदूरी से जो है कम नहीं है, यानी न्यूनतम मजदूरी जो श्रम विभाग की तरफ से प्रस्तावित है उस हिसाब से जारी चार्ट के अनुसार आंगनबाड़ी बहनों आप सबको अंशकालिक कार्य की जो मजदूरी है वो न्यूनतम मजदूर अधिनियम से कम नहीं मिलती, यानी उत-, उससे ज़्यादा ही मिलती। तो आइए देखते हैं आखिर इस जो है आर्टिकल की क्या सच्चाई है और क्या-क्या पूरी बातें निकल के आ रही हैं। अमरेश कुमारी बहन है, प्रतापगढ़ जिले से आती हैं, जिन्होंने ये जानकारी ऑल इंडिया को शेयर की है। इसको लेकर के मुझे याद है सुनील भाई ने भी अपने आवाज को उठाया था। साथ ही भाइयों बहनों मैं आपको बता दूं, इस आर्टिकल में लिखा है कि मुख्य सचिव के अनुसार वर्तमान में आंगनबाड़ी कार्यकर्ती को चार घंटे आंगनबाड़ी केंद्र पर किए गए कार्यों पर मानदेय और अतिरिक्त मानदेय एवं कार्य आधारित प्रोत्साहन राशि के रूप में प्रति महीने पचहत्तर सौ की धनराशि प्रदान की जा रही है। यानी कुल मिलाकर इनका कहना है कि केवल चार घंटे ही आप लोग काम करती हैं और उसी हिसाब से पचहत्तर सौ रुपया आपको दिया जाता। अब ये आप लोग बताओ कमेंट बॉक्स में कि आप लोग कितने घंटे काम करती हैं, कितने बजे से कितने बजे क्या करती हैं और उसके बाद में कितने बजे से क्या करती हैं। कृपया कमेंट बॉक्स में अपने काम जो आप कर रही हैं ग्राउंड लेवल पर उसको कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। ये एक कड़वी हकीकत होगी विभाग सरकार के लिए, ताकि देखें कि पैसा बढ़ाना ना पड़े तो आंगनबाड़ी बहनों के जो कार्य हैं उसको चार घंटे में ही तौल कर रख रहे। ऐसे ही आपकी केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी ने तो एक घंटे में ही आपके सभी कार्यों को तौल करके रख दिया था कि केवल आंगनबाड़ी एक घंटे काम करती हैं। अब यहां पर चार घंटे काम का हवाला दिया जा रहा और बताया जा रहा, उसी हिसाब से पचहत्तर सौ रुपया न्यूनतम मजदूरी के हिसाब से जो है अधिक हैं। आगे देखिए लिखा है धनराशि इतनी प्रदान की जा रही है तो श्रम विभाग के अनुसार कुशल मजदूर की एक महीने में आठ घंटे प्रतिदिन के हिसाब से जो मजदूरी है वो बारह हजार छह सौ इकसठ रुपया तय की गई है। यानी लेख में लिखा गया है कि श्रम विभाग के अनुसार जो कुशल मजदूर की मजदूरी है वो बारह हजार छह सौ इकसठ रुपया है। वो भी कब? जब वो आठ घंटे काम करता है। कितने घंटे? आठ घंटे जब काम करता है तो इतना मिलता है। उसी हिसाब से आठ घंटे आप लोगों को विभाग का कहना है या इनका कहना है कि केवल चार घंटे ही आप लोग काम करती हैं। तो आगे लिखा गया है कि तो कुशल मजदूर के चार घंटे के कार्य का अगर आगणन करें तो तिरसठ सौ तीस रुपया पचास पैसा होता है, यानी छह हजार तीन सौ तीस रुपया पचास पैसा चार घंटे के हिसाब से कुशल मजदूर को मेहनताना मिलता है। अब ऐसे में अतः इस अल्प अवधि चार घंटे के कार्य के लिए आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों को न्यूनतम मजदूरी से अधिक मानदेय दिया जा रहा है। अतः श्रम विभाग द्वारा जारी चार्ट के अनुसार आंगनबाड़ी कार्यकर्ती और सहायिकाओं की अंशकालिक कार्य की मजदूरी न्यूनतम मजदूरी अधिनियम से कम नहीं है। इस तरह से उन्होंने हवाला दिया। यानी मैं आपको बताऊं, इन्होंने कहा है कि बारह हजार छह सौ इकसठ रुपया आंगनबाड़ी बहनों एक कुशल मजदूर को मिलता है, वो भी आठ घंटे काम का। तो चार घंटे काम का कितना हुआ? छह हजार तीन सौ तीस रुपया पचास पैसा। समझ गए, चार घंटे का। तो आप लोगों को जो काम है वो इनका कहना है केवल चार घंटे ही आप लोग करती। तो अगर श्रम विभाग के अंतर्गत जो अंशकालिक कार्य की मजदूरी न्यूनतम देखी जाए तो कितनी है? तो चार घंटे के हिसाब से तो तिरसठ सौ तीस रुपया हुई, यानी छह हजार तीन सौ तीस रुपया पचास पैसा। तो उस हिसाब से मिलता आपको कितना है? सात हजार पांच सौ। तो इनका कहना है कि आप लोगों को पैसा न्यूनतम मजदूरी से ज्यादा मिलता है। तो मेन चीज क्या है, पैसा बढ़ाया नहीं, काम आप जो कर रही हैं उसको उल्टे घटा लिया। रियल में तो आप चार घंटे से ज्यादा कर रही हैं, इसीलिए तो मैं पूछ रहा हूं कमेंट बॉक्स में आप लोग लिखें, लेकिन एक्चुअल में आप ज्यादा काम कर रही हैं। ये यहां पर कुछ कड़वी हकीकत है। आप अगर आंगनबाड़ी केंद्र पर प्री प्राइमरी एजुकेशन का ही देखो, वही कम से कम चार घंटे निकल जाएंगे। उसके अलावा एक घंटे रजिस्टर मेंटेन करने के एक्स्ट्रा होते हैं और गृह भ्रमण के एक घंटे एक्स्ट्रा होते हैं। इतना तो ऐसे ही है। बाकी चीजें, ये काम आ गया, वो काम आ गया, ये स्वास्थ्य विभाग का, ये फलाने विभाग का, उसको भी करो, पहले करो बाद में करो, आयुष्मान कार्ड आ गए, सुबह बनाओ शाम को बनाओ, यानी हर तरह के काम डाल दिए जाते। लाडली बहना वाला एमपी में चल रहा वो अलग बात, यूपी में अन्य योजनाएं चल रही हैं बालिकाओं वाली, कन्या सुमंगला योजना चल रही है, तो वो भी काम करो। कुल मिलाकर के काम पर काम। अब देखिए, उत्तर प्रदेश में बाल विकास पुष्टाहार विभाग में मानदेय पर कार्यरत आंगनबाड़ी वर्कर के मानदेय और सेवा शर्तों पर सचिव हैं वीना कुमारी। इन्होंने कहा कि वर्तमान समय में आंगनबाड़ी वर्करों को दिया जा रहा मानदेय श्रम विभाग द्वारा तय नियमों से भी अधिक दिया जा रहा है। यानी जो श्रम विभाग ने नियम बनाए हैं जो तय किए हैं उस न्यूनतम मजदूरी से ज्यादा पैसा आप आंगनबाड़ी बहनों को सरकार दे रही है, ऐसा जो सचिव हैं वीणा कुमारी जी उन्होंने कहा है। साथ ही आंगनबाड़ी वर्करों को दिया जाने वाला मानदेय भारत सरकार और अलग-अलग राज्यों में रेशियो पर निर्भर है। उत्तर प्रदेश सरकार और केंद्र सरकार के मध्य 60-40 का रेशियो है, जिसमें 60% व्यवहार भारत सरकार द्वारा और शेष 40% व्यवहार जो है वो राज्य सरकार द्वारा वहन किया जाता है। केंद्र सरकार आंगनबाड़ी वर्करों को 3 श्रेणी में भुगतान करती है। समझ रहे हैं कितने श्रेणी में? 3 श्रेणी में। ये यहां पर सब लिख करके आया। खैर सभी श्रेणियां भी दर्शाई गई थी कैसे क्या होता है, लेकिन वो बात उतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। मैं आपको बता दूं मेन यही है कि पैसा आपको केवल 4 घंटे के हिसाब से विभाग बता रहा है कि जो दिया जा रहा है वो न्यूनतम मजदूरी से अधिक है। तो अब कुल मिलाकर के या तो फिर 4 घंटे ही काम लिया जाए, इसके अलावा काम ना लिया जाए तब तो ठीक, लेकिन काम बहनें पूरा बहुत करती हैं, 4 घंटे से ज्यादा तो सेंटर पर चलाने में हो जाते, बाकी चीजें अलग करती हैं और उन चीजों का कोई मेहनताना नहीं। तो आप ही लोग बताओ कि ऐसे में आखिर फिर क्या किया जाए। साथ ही देखिएगा रीता कुमारी बहन है बिहार से, उन्होंने बिहार में अपने वहां से कुछ जानकारियां शेयर की हैं। आंगनबाड़ी बहनों के विभिन्न मांगों को लेकर अनिश्चितकालीन हड़ताल चल रही है और हड़ताल के दौरान अपने स्थानीय विधायक लखेंद्र पासवान जी आवास पर मांग पत्र सौंपे हैं। विधायक जी ने सेविका बहनों को मांग को बुलंदी से विधानसभा में उठाने का आश्वासन दिया है और कहा है कि आप लोगों की मांग जायज है, इसकी लड़ाई हम लोग सड़क से सदन तक लड़ेंगे। चलिए कहा है, अच्छी बात है। अब देखते हैं भाई कब तक सड़क से जाकर के सदन तक आप आंगनबाड़ी बहनों की आवाज महोदय जी रख पाते हैं। उम्मीद है और आसरा भी है, देखते हैं कब तक रखते हैं भाई, सदन तक पहुंचते हैं, सड़क से ले जाकर के बहनों की समस्याओं को पहुंचा देंगे तो बहुत बहुत धन्यवाद होगा ऑल इंडिया परिवार की तरफ से भी। बाकी चलते हैं आगे और भी कुछ जानकारियां देते हैं। दीपक जी हैं पूर्णिया से आते हैं, उन्होंने अपने वहां से भी कुछ जानकारियां भेजी हैं, आइए दिखाते हैं। पहले तो आप ये फोटो देख सकते हैं, बहनें हैं जो ज्ञापन सौंप रही हैं। बिहार राज्य आंगनबाड़ी कर्मचारी यूनियन की ये बहनें हैं और माननीय मुख्यमंत्री बिहार सरकार पटना से जो है ये लेटर उनको यानी उनके लिए भेजा गया यूनियन से। अंजू सिंह कुशवाहा जिला अध्यक्ष हैं पूर्णिया में और जिला महासचिव हैं सुनील कुमार सिंह। और आइए देखते हैं, लिखा गया है कि हड़तालरत सेविका सहायिका के 5 सूत्री मांगों के समर्थन में सरकार को पत्राचार करने के संबंध में, जिसमें उन्होंने लिखा, उपरोक्त विषय कहना है कि समेकित बाल विकास परियोजना कार्यक्रम के अंतर्गत आंगनबाड़ी सेविका सहायिका समाज में गरीबी रेखा से नीचे की जिंदगी गुजर बसर करने वाले परिवार के बच्चों को शिक्षा से पूर्व की जो है शिक्षा देने और उसे कुपोषण से मुक्त जो है करने के काम में लगी हैं। इनके काम का समय चार घंटा निर्धारित है, परंतु केंद्र सरकार, राज्य सरकार जिनके द्वारा प्रायोजित विभिन्न तरह के कार्यों में इन्हें लगाया जाता है, जो आठ घंटे में भी पूरा नहीं होता। टीकाकरण, pulse polio, vitamin A, filaria, malaria, परिवार नियोजन आदि रोगों से ग्रसित लोगों को बार बार चिकित्सा लाभ मुहैया कराना, स्वास्थ्य बीमा, जनगणना, विधवा पेंशन, चुनाव कार्य, शौचालय निर्माण, कन्या सुरक्षा, जन्म मृत्यु पत्र, सभी प्रकार के सर्वेक्षण कार्य, प्राथमिक विद्यालय में नामांकन बढ़ाने का कार्य, समाज में जागरूकता पैदा करने का कार्य, ये सब लिया जाता। यानी सरकार द्वारा सभी योजनाओं को घर घर तक पहुंचाने के कार्य में सेविका सहायिका को ही लगाया जाता। अब तो सभी काम डिजिटल करना पड़ रहा, जबकि प्रारंभिक दौर में शिक्षा एवं उम्र को नजरअंदाज कर बहाली की गई थी। फिर भी ये जो है ममतामयी महिला कर्मी महज जो है अपने इस कम मानदेय पर कार्य कर रही हैं और इनके कार्य के अगर घंटों को देखें उसको भी मंत्री अलग-अलग विभाग अलग-अलग तरीके से पेश करता रहा। माननीय केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी कहने के लिए केंद्रीय मंत्री हैं महिला बाल विकास विभाग में, लेकिन उनको ये तक नहीं पता है कि आंगनबाड़ी कितने घंटे काम करती हैं। उन्होंने तो एक घंटे केवल बता दिया, लिखित में भी चार-चार घंटे की, जबकि काम का सब कहीं आपको लिखा हुआ मिल जाएगा। लेकिन सच्चाई ये है आज के दौर में कि चार घंटे से भी ज्यादा के कार्य कराए जा रहे हैं। समाज में किसी भी तरह की जागरूकता आए, किसी भी तरह के अभियानों का काम आए, सब कार्यकर्ती के कंधों पर डाला जाता है। तो मेरा यही कहना है सरकार विभाग से कि पहले इनके कामों को लिखित रूप में घंटों को बढ़ाया जाए। जो चार घंटे आप मानते हैं उसको आठ घंटे में बदला जाए और फिर आठ घंटे के हिसाब से उनको मेहनताने का भुगतान किया जाए। और यहां पर आप देखते हैं, अगर समाज में आप निचले पायदान पर ही देख लें, जैसे कि हम बात करें मजदूरी की, एक अकुशल मजदूर, देखो कितने तरह के होते हैं। एक होता है अकुशल मजदूर, ठीक, अभी मैं आपको समझा दूंगा अकुशल। एक होता है फिर अर्धकुशल, समझ गए, अर्धकुशल होता है। एक होता है कुशल, तो जो कुशल है उसकी सबसे ज्यादा होती है। अब अकुशल में कौन होता है, जैसे कि मान लो आपका मकान बन रहा, लेबर टाइप के लगते हैं जो बोझा जैसे ढोले ढो रहे हैं, मिस्त्री के साथ में लेबर लगते हैं ना, मसाला बना रहे हैं, ईंटें पकड़ा रहे हैं, ये कर रहे हैं, ऐसे वाले काम जिसमें पढ़ाई लिखाई कोई मायने नहीं रखती, ऐसे काम ये अकुशल में एक तरह से आ जाते हैं। अर्धकुशल में उनसे जो बेहतर थोड़ा बहुत नॉलेज रखते हैं, थोड़ा बहुत पढ़ाई की है, कुछ भी की है, उस तरह से अर्धकुशल में भी आ जाते हैं। कुशल में एक तरह से वो मजदूर आ जाते हैं जो एक तरह से जैसे मिस्त्री टाइप की आप ले लो, जैसे घर बन रहा, मेन मिस्त्री कोई होगा जो बना रहा होगा, तो वो एक तरह से कुशल में है। बढ़ई को ले लो, बढ़ई अपना पढ़ा लिखा है थोड़ा बहुत, वैसे श्रेणी में है जो मेन काम देख रहा है, तो वो कुशल में आ गया। यानी जो कुछ काम करना जानता हो या अपने उस काम में थोड़ा कुशल हो, वो एक तरह से चीजों में बेहतरी के लिए जो आगे बढ़े, तो वो तीन श्रेणियों में एक तरह से बटा है। अगर आप देखें ग्राउंड लेवल पर, मैं लिखित की बातें नहीं करा, मैं ग्राउंड पर कह रहा हूं, हमेशा आप चाहे शहर में चले जाओ चाहे गांव में चले जाओ, जो मजदूर है वो भी चार सौ रुपये से कम नहीं लेता। चाहे खेतों में किसी काम के लिए ले जाओ, चार सौ रुपया वो प्रतिदिन का लेगा। अब ए चार सौ लेगा प्रतिदिन का तो बारह हजार हो गया उसका महीने भर का। मान लो छुट्टी वुट्टी निकाल दो, ठीक, तो वो अगर ना कमा कमा पाए, लेकिन जो मंथली बेसिस पे रखे जाते हैं उनको उसका भी पेमेंट किया जाता है। फिर उसमें ये नहीं होता कि छुट्टियां काट दी जाएंगी, ये होगा वो होगा, वो महीने भर का, क्योंकि जो जॉब कर रहे हैं वो तो पूरा पूरा कर रहे हैं महीने भर, वो तो हमेशा यानी कर रहे हैं, तो उनको तो उसमें ऐड करके दिया जाता, तो बारह हजार तक तो इनका ही हो जाता। और जिनको पाँच सौ छः सौ मिलते होंगे उनका इससे ज़्यादा। और जो कुशल हैं जैसे मिस्त्री लोग कितना लेते हैं, सात सौ रुपया तो हमारे यहाँ जो है गांव वगैरह में चलता है, शहरों में चले जाओ तो आठ सौ नौ सौ मिलेगा। तरह तरह के लोग होंगे, जैसे घर बनाने वाले अपना सात सौ आठ सौ इनका दिहाड़ी है, ऐसे ही बढ़ई टाइप के उनका भी आठ सौ नौ सौ ऐसे हज़ार तक है। बिजली टाइप वाले जो होते हैं इलेक्ट्रिशियन, वो अपना हज़ार सौ हज़ार तक आराम से प्रतिदिन का ले लेते हैं चार्ज। तो ऐसे अगर आप देखेंगे तो हज़ार हज़ार हो जाएगा, तब तो जो है तीस हज़ार हो गया। आप हज़ार छोड़ दो, आठ सौ ही रख लो, तब भी जो है यहाँ पर चौबीस हज़ार हो गया, आठ या चौबीस। आप अंदाजा लगा सकते हैं कि किस तरीके से कितना क्या हो रहा। सात सौ अगर रख लो तब भी इक्कीस हजार हो गया। कुल मिलाकर के कहना यही है कि यहां पर जो दिया जा रहा है, जो कहा जा रहा है, वो मेरी समझ से तो परे है, क्योंकि अगर आप देखेंगे वैसे काम करके बाहर समाज में तो उसका मेहनताना उससे ज़्यादा मिलता। यही वजह है कि सरकारी नौकरी, प्राइवेट नौकरी कहीं इसके तले आ जाएं काम करें, वहां ला जाएं काम करें, इन्हीं चक्कर में युवा अपना जो मेहनताना है वो गंवा रहे हैं। उनको लगता है कि सरकारी का नाम होना चाहिए, चार हजार मिले चाहे पाँच हजार मिले चाहे दस हजार मिले चाहे बारह हजार ही मिले, चाहे बहुत बहुत पंद्रह हजार मिले, लेकिन नाम हो जाए। अब जो दस हजार पा रहा है वो अपना कितना समय गंवा रहा है, पूरी जिंदगी तो खपा ही रहा उसमें, काम वो आठ आठ घंटे वहां भी कर रहा और उसी काम का पैसा उससे ज्यादा बाहर पा रहे हैं जो ना कोई डिग्री लिए हैं ना कुछ लिए हैं, बस ऐसे ही जो है कर रहे हैं। मेहनत दोनों जगह है, मेहनत हर काम में है, कोई भी आप कहीं भी काम करोगे मेहनत अब हर जगह है। और उससे ज्यादा खुद के आप देखिएगा काम धंधे जो कर रहे हैं, छोटे छोटे शुरू किए हैं, वो भी हजार पांच सौ डेली का बना करके जा रहे हैं घर, तो वो फायदे में है या हम फायदे में हैं? अब एक बतासे वाला पानीपुरी वाला अगर एक हजार रुपया आराम से बचा करके ले जा रहा है डेली, तो अब आप सोचो तीस हजार रुपया उसका हो गया। फिंगर मोमोज चाउमीन आप बहुत चाव से खाते हैं, वो पैसा दो हजार तीन हजार जैसी जिसकी जहां पर जो है बिक्री होती है उस हिसाब से दो दो हजार तीन तीन हजार पांच पांच हजार तक लोग बनाते, इससे ज्यादा बनाते। अगर आप दो हजार ही रख लो मुनाफा मुनाफा उसका, तब भी आप अंदाजा लगा लो साठ हजार रुपया वो डेली जो है महीने का साठ हजार बना रहे हैं। अगर दो हजार डेली बना रहे हैं तो साठ हजार बना रहे हैं। कौन सी जॉब दे रही है साठ हजार? और जो दे रहे होंगे वो काम कितना ले रहे हैं? तो कुल मिलाकर यही कहना है, अगर पचास साठ हजार की जॉब है तब तो ठीक नजर समझ में आता है, लेकिन अगर पांच हजार, दस हजार, बारह हजार ऐसे पे अगर काम करना पड़े, यहां तक कि सत्रह हजार, अठारह हजार में भी, तो भी मेरे समझ से ये परे हैं चीजें। बाकी आप लोग अपने हिसाब से बताओ। काम में देखो, अब जिनको शर्म लगती है उनका तो कहना ही अलग है, तो भाई वो पांच पे करें चाहे दस में करें चाहे पंद्रह में करें, आपको पैसों की जरूरत होगी तो आपका कोई पूरा नहीं करेगा। आपकी मेहनत और आपके पैसे ही आपकी खर्चों को, आपकी जरूरतों को पूरा करेंगे। तो फिर फर्क क्या पड़ता है हमें इन चीजों का कि समाज क्या सोचेगा, क्या देखेगा। लोग अपनी अपनी समस्याओं से नहीं उबर पा रहे हैं, सबकी अपनी अपनी तकलीफें हैं, समस्याएं हैं, उनसे वो निपट नहीं पा रहे। वो दूसरों के चीज के को क्या देखेंगे, और जो देख रहे हैं वो निठल्ले बैठे होंगे, वही देखेंगे कि फलाना ये काम कर रहा, वो काम कर रहा, वो ये ये गलत काम कर रहा, ऐसे पैसे फिर क्या किस काम के, जो वहां पर ठेलिया लगा रहा जो है इस तरह से काम कर रहा। लेकिन मेरी समझ में वो सब सही कर रहा। जो भी आप देख रहे हैं, छोटे से बड़ा कोई भी व्यापार धंधा कुछ भी कर रहे हैं अपना, वो अपना कर रहे हैं, चाहे पांच सौ पाए चाहे हजार पाए, किसी पर किसी का दबाव नहीं, ना कोई मानसिक पीड़ा है, ना कुछ है, अपना काम धंधा कर रहे हैं, तो वो उनका समझ में आता है। आज इतने हुए, कल इससे ज्यादा भी होंगे, क्योंकि वो मेहनत में लगे हैं, उनकी मेहनत का फल उनका भाग्य तय करेगा, उनकी मेहनत तय करेगी। लेकिन यहां पर हम जिनके लिए काम कर रहे हैं वही उनके लिए फिर हाथ फैलाने के लिए सड़कों पर उतर उतर के आते हैं, धरना पर बैठते हैं, लाठियां खाते हैं, डंडे खाते हैं, उसके बावजूद भी हमारी कोई नहीं सुनता। तो फायदा क्या है समाज में कि पांच छह हजार दस हजार में हमें इतना कड़ा मशक्कत करना पड़े, ना तो घर की जरूरतें पूरी हो पाए ना कुछ हो पाए। तो फिलहाल ये हमारा अपना जो एक पहलू है वो मैंने रखा है। बाकी आप लोगों को अगर कुछ कहना हो तो कमेंट में कह सकते हैं। अब रही बात जॉब की, नौकरी की, तो देखो ये हर कोई अब जानता है बेरोजगारी चरम पर है। और बेरोजगारी कैसे है, आबादी ही बढ़ रही है भाई। और जो भी सेक्टर थे थोड़े बहुत, गवर्नमेंट को अपनी नई नई योजनाओं में के थ्रू लोगों को जोड़ना था, लेकिन काम सब डिजिटली हो रहे हैं तो सरकार भी पैसा खर्च करना नहीं चाहती। अब वही काम ग्राउंड लेवल पर जो आप लोग कर देती है फीडिंग वगैरह सब, वही अगर ऑफलाइन होता तो आप रिपोर्ट उनको देती, वो उनको देते, धीरे धीरे करके जिलों तक जाती, फिर प्रदेश तक जाती, ऐसे सिस्टम चलता था। लेकिन अब ग्राउंड लेवल से ही सब फीडिंग हो गई, पूरा डेटा कहीं से भी कोई भी अधिकारी कर्मचारी ऑनलाइन सब चेक कर लेगा, एक जगह से फीडिंग हो गई, काम खत्म। तो अब वो रख रखाव, वो मेंटेनेंस सब खत्म हो गया, तो धीरे धीरे जॉब्स तो जाएंगी ही। रही बात यहां पर टेक्नोलॉजी बढ़ रही है, मशीनें एक से बढ़कर एक आ रही, काम तो छीन ही रही हैं। तो कुल मिलाकर के आप लोगों को सोचना है और बदलाव के हिसाब से आगे बढ़ना है जीवन में, हमेशा पुरानी ही चीजों को लेकर के ना आगे बढ़े, मेरा यही कहना है। अगर पैसा कम मिलता, आपके मेहनत का पैसा नहीं मिल रहा है, तो क्या सरकारी क्या प्राइवेट क्या कुछ, आपका काम धंधा ही बेहतर है अगर आप उससे ज्यादा पा रहे हैं। तो इसीलिए मेरा सुझाव यही है, कृपया अपनी सूझबूझ के हिसाब से चीजों को करें। मेहनत करनी है तो फल भी हमें हमारा मिलना चाहिए, तब तो मेहनत समझ में आती है। धन्यवाद दोस्तों आज के इस वीडियो के लिए।